आज हम जानेंगे भगवान mahaveer की अंतिम देशना का चतुर्थ अध्ययन, जिसमें भगवान एक कहानी के माध्यम से हमें कुछ सिखाने, बताने और समझाने का प्रयास कर रहे हैं। जो व्यक्ति TIRTHANKAR, ज्ञानी और सर्वज्ञ वचनों को जानने के बाद भी उन पर नहीं चलते, जीवन में नहीं उतारते, अपने ही अहम में रहते हैं, अपने को बड़ा ज्ञानी मानते हैं, उनके साथ देर सवेर यही होता है जो इस कहानी में इस पात्र के साथ होता है। तो अब जानते हैं कहानी। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक। एक ब्राह्मण परदेश जाकर सर्व शास्त्रों में पारंगत होकर अपने देश में आया। उसकी विद्वता देखकर किसी ब्राह्मण ने अपनी रूपवती कन्या के साथ उसका विवाह संबंध कर दिया। इस ब्राह्मण की विद्वता एवं विनम्रता देखकर वहाँ की जनता एवं राजा ने दान दक्षिणा आदि से उसका बहुत सम्मान किया। इस कारण कुछ ही वर्षों में वो ब्राह्मण धनाढ्य हो गया। प्रचुर धन हो जाने से ब्राह्मण ने अपनी पत्नी के लिए अनेक आभूषण बनवा दिए। इससे वो अत्यंत प्रसन्न हुई। श्रृंगार प्रिय होने से वो ब्राह्मणी अपने शरीर पर समस्त आभूषण सतत लादे रहती और प्रतिदिन आभूषणों से सुसज्जित होकर इधर उधर घूमती रहती। इस कारण गांव की अन्य महिलाएं उसे नित्य मंडिता कहकर पुकारती। एक दिन ब्राह्मण ने अपनी पत्नी से कहा, प्रिय, ये छोटा सा गांव है, इसलिए तुम्हारा हर समय सभी आभूषणों को पहने रहना और घूमना ठीक नहीं है। आभूषण तो किसी उत्सव या त्योहार के दिन ही पहने जाते हैं, सदा नहीं पहने जाते। फिर आजकल गांव में चोरों का बहुत उपद्रव है। अगर यहाँ चोर आ गए तो तुम्हारी जान को भी खतरा हो सकता है। आकस्मिक संकट के समय आभूषण जल्दी उतारे भी नहीं जा सकते, इसलिए आभूषणों को निरंतर न पहनकर किसी मौके पर ही पहनना उचित है। ये सुनकर पंडिताइन बोली, नाथ, वैसे तो आपका कहना ठीक है, परंतु मैं आपको विश्वास दिलाती हूँ कि जिस समय चोर आएंगे उस समय मैं शीघ्र ही इन आभूषणों को उतार कर रख दूंगी। आप जरा भी चिंता न करें। और फिर अगर वे आभूषण रोज पहनने के काम में नहीं आते तो आपने बनवाए ही किस लिए। ब्राह्मणी का उत्तर सुनकर उसका पति चुप रह गया। ब्राह्मणी सदैव यथावत सभी आभूषणों से सजी धजी रहने लगी।
पंडिताइन के शरीर पर बहुमूल्य आभूषणों को देखकर कुछ चोरों का मन ललचाया। एक दिन अवसर देखकर रात में कुछ चोर घर में घुस आए। चोरों को देखकर पंडिताइन को अपने आभूषणों की रक्षा की बहुत चिंता हुई। चोर तो उन्हीं आभूषणों को लेने के इरादे से पंडित के घर में आए थे। पंडिताइन ने बहुत चाहा कि अपने निकट चोरों के आने से पहले ही ये आभूषण शीघ्र ही उतार कर कहीं छिपा कर रख दिया जाए, परंतु पौष्टिक पदार्थ खाने और मेहनत न करने से पंडिताइन का शरीर इतना मोटा हो गया था कि हाथ पैर आदि से आभूषण उन उन अंगों के साथ मजबूती से चिपक गए थे। साथ ही आभूषणों को शरीर पर उतारने का भी उसे अभ्यास नहीं था, इसलिए आभूषण शरीर से उतारने में वो असमर्थ रही। चोरों ने देखा कि पंडिताइन का शरीर बहुत ही स्थूल है, थुलथुला है, इसलिए अन्य अवयवों पर से तो आभूषण आसानी से उतारे जा सकते हैं, मगर इसके हाथ पैरों से आभूषण शीघ्र उतारे नहीं जा सकेंगे और अधिक देर की तो आसपास के लोग जग जाएंगे, हो हल्ला मच जाएगा, फिर हमें कुछ भी हाथ न लगेगा। इसलिए चोरों ने आव देखा न ताव, पंडिताइन के दोनों हाथ एवं पैर काट डाले और सभी आभूषण लेकर वहां से नौ दो ग्यारह हो गए। बेचारी घायल पंडिताइन अपने अविवेक के कारण अत्यंत पीड़ा भोग कर कुछ ही दिनों में मरण को प्राप्त हो गई। इस कहानी का निष्कर्ष ये है कि जिस प्रकार नित्य मंडिता ब्राह्मणी अपने पति के हितकर वचन न मानने से चोरों के आने पर अपने हाथ पैर के आभूषणों को शीघ्र निकाल न सकी, इस कारण उसे घोर पीड़ावश अपने प्राणों से हाथ धोना पड़ा। इसी प्रकार जो साधक भगवत वचन, तीर्थंकर वाणी या गुरु वचन न मानकर विषय कसायों के संग का त्याग नहीं करते, वे कामभोग एवं कषाय आदि के आक्रमण के समय मोह कर्मोदय के कारण शीघ्र उनका त्याग न कर सकने से घोर दुख पाते हैं और आत्मविनाश को न्योता देते हैं। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि अंतिम समय में हम व्रत, त्याग, नियम, प्रत्याख्यान आदि कर लेंगे, अभी से क्या जल्दी है। पहले से ही जिसका त्याग, व्रत, नियम, प्रत्याख्यान आदि धर्म क्रियाओं का अभ्यास नहीं है, वो समय आने पर झटपट इस प्रकार विवेक नहीं कर सकते। मरुदेवी माता का उदाहरण देकर कुछ लोग अंतिम समय में तत्काल विवेक कर लेने का समर्थन करते हैं, परंतु मरुदेवी माता तो एक आश्चर्य रूप थी। वैसी तीव्र भावना सब में नहीं होती, कोई विरला व्यक्ति ही ऐसा होता है।
इसलिए संयम पथ में अभी से उद्यत होकर मन वचन काया से इच्छा मद व काम का त्याग करके शत्रु मित्र पर सम होने का अभ्यास करना चाहिए और अप्रमत्तता का भी अभ्यास करना चाहिए। जो अभी से इन सब का अभ्यास नहीं कर नहीं करते वो ब्राह्मणी की तरह अंत में पछताते हैं। आज का प्रश्न है कि भगवान महावीर केवली अवस्था में कितने वर्षों तक रहे, कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।